हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज हम लोगों का एक नया टॉपिक है रिप्रोडक्शन। ठीक है, रिप्रोडक्शन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैंने जितने भी टॉपिक थे as life process, respiration, excretion and transportation and control and coordination, ठीक है, ये सारा चीज़ हम लोग पढ़ चुके हैं। यानी कि जैव प्रक्रम, श्वसन, उत्सर्जन, परिवहन, नियंत्रण एवं समन्वय, ये पांच चैप्टर हम लोग पहले ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज हम लोग का छठवां चैप्टर है रिप्रोडक्शन यानी कि प्रजनन। तो प्रजनन कैसे होता है सभी जीवों में, प्रजनन का क्या महत्व है, है ना, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम लोग पार्ट बाय पार्ट डिस्कस करेंगे। आज हम लोग सिर्फ पढ़ेंगे कि प्रजनन क्या होता है, प्रजनन के टाइप्स क्या हैं, ठीक है, और अलैंगिक प्रजनन के बारे में फुल्ली डिटेल हम लोग आज कंप्लीट करेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में इतना शेयर करें ताकि बहुत सारे लोगों के पास पहुंच जाए और बहुत सारे लोग हमसे जुड़ पाएँ। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लें कि प्रजनन है क्या। ठीक है, प्रजनन है क्या। एक वर्ड आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, रिप्रोडक्शन। क्या है? री, रिप्रोडक्शन मतलब क्या? री मतलब होता है दोबारा, पुनः, प्रोडक्शन मतलब उत्पन्न करना। यानी जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने भी सजीव हैं, उनमें एक ऐसी क्षमता पाई जाती है कि वह अपने जैसे, देखिए अपने जैसे मैं कह रहा हूँ, कोई जीव दूसरे जीव के जैसा कोई संतति उत्पन्न नहीं करता, है ना। जैसे मान लेते हैं कुत्ता है तो कुत्ता ही जन्म देगा, बिल्ली को जन्म नहीं देगा। ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। तो रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होगा? री मतलब पुनः, प्रोडक्शन मतलब उत्पादन करना। तो जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने भी सजीव हैं, सभी जीवों में अपने जैसे संतति को दोबारा उत्पन्न करने की क्षमता होती है या उत्पन्न करने की क्षमता होती है। इसी क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं? रिप्रोडक्शन कहते हैं। फिर से सुनिएगा क्या कहा मैंने, प्रजनन एक ऐसी विधि है जिसमें जीव अपने जैसे संतति को जन्म देने की क्षमता रखता है या जन्म देता है। ओके, अब बात आती है कि प्रजनन की आखिरकार आवश्यकता क्यों पड़ी। तो देखिए, प्रजनन की आवश्यकता बेहद ज़रूरी है, इसलिए क्योंकि जीवों का अस्तित्व बना रहा है। यदि ये प्रजनन की प्रक्रिया नहीं होती, प्रजनन की प्रक्रिया अगर नहीं होती किसी भी जीवों में, तो उस जीव का अस्तित्व ही खत्म हो जाता। ठीक है, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके थ्योरेटिकल टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आखिरकार प्रजनन की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो याद रखिएगा, प्रजनन की आवश्यकता इसलिए पड़ी ताकि जीवों का अस्तित्व बना रहे, प्रॉपर कोई भी जीव अपना अस्तित्व को बनाए रखे। ठीक है, अब अगर हम प्रजनन के टाइप्स की बात करें तो प्रजनन के दो प्रकार होते हैं, एक तो लैंगिक प्रजनन होता है और एक अलैंगिक प्रजनन होता है। ठीक है, दोनों में क्या अंतर है सुनिएगा गौर से। लैंगिक यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता क्या है कि बेसिकली आपका जो लैंगिक प्रजनन होता है, ठीक है, उसमें दो जीव भाग लेते हैं। ठीक है, कितने जीव भाग लेंगे? दो जीव भाग लेंगे। ठीक है, हो सकता है ऊपर ना दिखे, मैं सही से लिख दे रहा हूँ। ठीक है, लैंगिक प्रजनन में दो जीव भाग लेते हैं। ठीक है, दो जीव और दोनों डिफरेंट सेक्स के होने चाहिए, यानी कि अलग-अलग, अ, लिंग के होने चाहिए। जैसे एक अगर हम मेल की बात कर लें यानी कि नर, ठीक है, और एक किसका, फीमेल यानी कि मादा। ठीक है, तो लैंगिक प्रजनन के लिए याद रखिएगा हमेशा और हमेशा कितने जीवों की ज़रूरत होती है, दो, लेकिन सेम जेंडर का नहीं, सेम सेक्स का नहीं, डिफरेंट सेक्स के होने चाहिए, एक मेल और एक फीमेल होने चाहिए। ओके, अगर हम बात कर लें अलैंगिक प्रजनन का तो इसमें केवल और केवल एक जीव ही भाग लेते हैं। ठीक है, दोनों में अंतर समझ में आ गया। तो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप एकदम समझिए कि अलैंगिक प्रजनन किसे कहते हैं। तो प्रजनन की वह विधि जिसमें दो भिन्न लिंगों के जीवों की सहभागीदारी आवश्यक होती है उसे कहेंगे क्या, लैंगिक प्रजनन। और अलैंगिक प्रजनन किसे कहेंगे, तो प्रजनन की वह विधि जिसमें एकल जीव ही नए जीवों को उत्पादन करते हैं, नए जीवों को उत्पन्न करते हैं, क्या कहलाएगा, अलैंगिक प्रजनन कहलाएगा। ठीक है, लैंगिक प्रजनन में हम लोग अगले आने वाले वीडियोस में क्या करेंगे, अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे कि लैंगिक प्रजनन में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है, किस प्रकार के सेलों का डिवीज़न होता है, क्रोमोसोमल डिवीज़न होता है, वो सारा चीज़ हम लोग अगले क्लास जो वीडियोस आने वाले हैं उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। आज हम लोग बेसिकली डिस्कस करेंगे अलैंगिक प्रजनन के बारे में। ठीक है, थोड़ा सा सुनिएगा। देखिए, लैंगिक प्रजनन में अगर हम ह्यूमन की बात करें तो एक मेल और एक फीमेल होगा। दोनों में अगर हम मेल में बात करें गुणसूत्र की संख्या और फीमेल में, यानी मनुष्य में, सबसे पहले मनुष्य में अगर गुणसूत्र की बात करें तो टोटल छियालीस होता है और इनके गुणसूत्रों में अर्धसूत्री विभाजन होता है, आधा, अर्ध बोले तो आधा, अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसके वजह से क्या होता है, मेल और फीमेल यानी कि माता और पिता दोनों पक्ष के आधा आधा गुणसूत्र उनके संतति में आते हैं। ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए मेल का कितना टोटल गुणसूत्र छियालीस, फीमेल का कितना टोटल गुणसूत्र छियालीस, तो इसमें तेईस जोड़े होते हैं। ठीक है, तो इसमें से आधा यानी कि तेईस गुणसूत्र और इसमें से तेईस गुणसूत्र आएगा किसी भी पर्टिकुलर जो नया संतति डॉटर सेल बन रहा है उसके शरीर में तेईस तेईस गुणसूत्र होंगे और तब होगा छियालीस। तो देख रहे हैं ना, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आ, किस प्रकार के प्रजनन में समसूत्री विभाजन या अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो देखिए यहाँ पर आधा आधा गुणसूत्र किस प्रकार के प्रजनन में जा रहा है, तो लैंगिक प्रजनन में जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा लैंगिक प्रजनन में जो होता है गुणसूत्रों का अर्धसूत्री विभाजन होता है, लेकिन जो अलैंगिक प्रजनन होता है इसमें केवल और केवल एक जीव भाग लेते हैं, तो इसमें किसी भी प्रकार का डिवीजन नहीं होता है, ठीक है ना। इनका सेल डिवाइड करता है, लेकिन अगर हम कैरेक्टर की बात करें जो क्रोमोसोमल होता है वो इसमें क्या होता है, समसूत्री होता है। क्या होता है, समसूत्री विभाजन होता है। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब हम लोग बात कर लें अलैंगिक प्रजनन का टाइप्स। तो देखिए अलैंगिक प्रजनन के वैसे बहुत सारे टाइप्स हैं, मैंने यहाँ पर कुल सात टाइप्स लिखे हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है सातों को समझना, क्योंकि सातों से रिलेटेड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपको। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं विखंडन। देखिए किसी भी चीज़ को अगर समझना है तो उसके शब्द पर फोकस कीजिएगा, शब्द यदि समझ में आ गया तो आप उसको आसानी से कवर कर सकते हैं। विखंडन का मतलब क्या होता है, टूटना। विखंडन का मतलब टूटना। मान लीजिए कोई भी, जैसे मान लीजिए ये मार्कर है, मार्कर को मैंने यहाँ से तोड़ दिया, ठीक है, तो ये दो अलग अलग भाग बने, तो ये जो दो अलग अलग भाग बनेंगे अलग अलग संतति का निर्माण करेंगे, ठीक है। तो विखंडन क्या है, अलैंगिक प्रजनन की एक विधि है जिसमें क्या होता है, कोई एक जीव विभाजित होकर के क्या होते हैं, नए संतति का निर्माण करते हैं। जैसे हम बात कर लें, यहाँ पर गौर से देखिएगा, अगर हम बात कर लें अमीबा का, ठीक है, सपोज कीजिए ये अमीबा है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है इसका। अब इसमें क्या होता है कि अगर कोई मान लेते हैं एक कोशिकीय जीव है तो उसमें क्या होगा, पहले न्यूक्लियस का डिवीज़न स्टार्ट होगा, ठीक है। कैसे होगा न्यूक्लियस का डिवीज़न, देखिएगा ये क्या होगा, न्यूक्लियस इसके अंदर जो है वो डिवाइड होना स्टार्ट होंगे, ये कुछ इस तरीके से डिवाइड होना स्टार्ट होंगे इसके न्यूक्लियस, ठीक है। और जब ये न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएंगे तो फिर क्या होगा, यहाँ से टूट जाएगा, ठीक है। तो एक कोशिका में दो न्यूक्लियस, और आपको पता है कि जंगल में दो शेर नहीं रह सकते हैं, तो एक कोशिका में दो न्यूक्लियस, तब क्या होगा, ये दोनों कोशिका आपस में विचार करेगा और कहेगा कि भाई आधा पार्ट तू रख ले, आधा पार्ट मैं, और स्वतंत्र जीवन यापन करते हैं। तब क्या होता है कि यहाँ से ब्रेक डाउन करता है अगले स्टेज में, और क्या होता है, एक अलग अमीबा और ये एक अलग अमीबा का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो इस तरीके से क्या होता है, जो जीव होते हैं जिसमें अलैंगिक प्रजनन पाया जाता है, अलैंगिक प्रजनन की विखंडन विधि या द्विविखंडन विधि पाई जाती है, तो उसमें इस तरीके का विखंडन होता है। चलिए, तो समझ में आ गया आपका विखंडन, ठीक है। द्विविखंडन भी सेम चीज़ है, द्वि मतलब दो, दो भागों में टूटना द्विविखंडन कहलाएगा। तो इसको परिभाषित कैसे करेंगे, विखंडन की अगर हम बात करें तो अलैंगिक प्रजनन की वह विधि है जिसमें जीव अपने शरीर को विभाजित करके एक नए संतति को उत्पन्न करता है, विखंडन कहलाएगा। और द्विविखंडन पूछ लिया तो क्या होगा, दो, दो नए जीव उत्पन्न करते हैं तो द्विविखंडन कहलाएगा। समझ में आ गया? बेसिकली आपका अमीबा जो होता है इसमें इस तरीके का प्रजनन पाया जाता है। ओके, चलिए अब अगर हम बात कर लें अगला पुनरुद्भवन और पुनर्जनन की, तो ये इंपॉर्टेंट है। पुनर् पुनरुद्भवन और पुनर्जनन ये क्या है, तो आप लोगों ने बहुत सारा मूवी देखा होगा जिसमें पूर्व जन्म की कहानी की बात आती है ना, है ना, लेकिन उसमें ऐसा भी देखा होगा पुनर्जनन मतलब क्या, दोबारा जनन। जैसे मान लेते हैं कोई एक जीव है, पार्टिकुलर एक जीव है, मान लीजिए प्लेनेरिया की अगर हम बात करें, प्लेनेरिया एक ऐसा जीव है, आ, उसके शरीर का स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है। ये अगर ये प्लेनेरिया है, अगर प्लेनेरिया को हम लोग यहाँ से तोड़ दें, डिवाइड कर दें, ठीक है, इसके शरीर को यदि हम तोड़ दें यहाँ से, या किसी भी कारणवश इसका शरीर टूट जाए, कितने भाग में टूटा, तीन भाग में, एक, दो और तीन भाग में। तो इसमें एक ऐसी क्षमता पाई जाती है कि यह पुनः क्या करेगा, अपने खोए हुए भाग को प्राप्त कर लेगा। अगर हम इस प्लेनेरिया की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का है जो टूटा है, इस टाइप का है। ये क्या करेगा, अपना जो खोया हुआ भाग है कुछ इस तरीके से प्राप्त कर लेगा। इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या है, आ, कुछ इस तरीके से टूटा हुआ है, तो ये ऊपर वाला पार्ट भी प्राप्त कर लेगा और नीचे वाला पार्ट भी प्राप्त कर लेगा। और इसी तरीके से ये भी क्या होगा, इसका सिर्फ नीचे वाला पार्ट है तो ये ऊपर वाला पार्ट क्या कर लेगा, आसानी से प्राप्त कर लेता है। इसमें ये इस तरीके का पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, क्या है आपका पुनरुद्भवन या पुनर्जनन कहने का क्या मतलब हो गया, पुनरुद्भवन या पुनर्जनन कहने का मतलब ये हो गया कि लैंगिक अलैंगिक प्रजनन की वह विधि जिसमें क्या होता है, जीव अपने खोए हुए भाग से नए संतति को उत्पन्न कर ले, तब हम इसको क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, रीजेनरेशन कहेंगे, ठीक है। इसी को हम लोग fragmentation के नाम से भी जानते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। यानी कि इसका नेक्स्ट जो आ, क्या कहते हैं वो पार्ट कह लें, ठीक है, वो क्या होता है आपका fragmentation होता है। यानी कि रीजेनरेशन और fragmentation दोनों सेम है, ठीक है। थोड़ा सा अंतर देखने को मिलता है लेकिन दोनों सेम है। दोनों में क्या होता है कि जो भी जीव है जिसमें आपका रीजनरेशन या फिर fragmentation पाया जाता है, वह प्रत्येक अपने खोए हुए भाग से क्या करता है, नए संतति को विकसित कर लेता है। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें मुकुलन, तो देखिए मुकुलन के द्वारा जो प्रजनन होता है वो जनरली आपका या तो हाइड्रा या तो यीस्ट में पाया जाता है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हाइड्रा में किस प्रकार का प्रजनन, तो याद रखिएगा हाइड्रा में पाया जाता है आपका मुकुलन, ठीक है। और क्या पाया जाएगा हाइड्रा में, और किस में, यीस्ट में पाया जाता है।
चलिए अब हम लोग बात करते हैं मुकुलन। मुकुलन का मतलब क्या होता है? देखिए मुकुलन होता क्या है, कोई एक जीव है, जैसे मान लेते हैं हाइड्रा ही ले लें हम, ठीक है। मान लीजिए हाइड्रा के शरीर का स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है, ये हाइड्रा है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसके शरीर से एक मुकुल आना स्टार्ट करता है। मुकुल कहने का मतलब एक बड आना स्टार्ट करता है। जैसे मान लीजिए अगले स्टेज में ये क्या होगा, कुछ इस टाइप का होगा, ठीक है। इसके शरीर से क्या होगा, यहाँ से एक उभार आना स्टार्ट हो जाएगा। इसके शरीर में क्या होगा, एक उभार आना स्टार्ट हो जाएगा। और ये जो उभार है, ये जो बड है, ये जो मुकुल है, कुछ समयों के बाद धीरे धीरे विकसित करके कुछ अपना जो स्ट्रक्चर है अपने संत सॉरी अपने जनक के ऐसा बना लेता है, ठीक है। और जब यह पूर्ण रूपेण विकसित हो जाता है, पूर्ण रूपेण परिपक्व हो जाता है, जनक के शरीर को छोड़ने लायक हो जाता है, तब यह क्या करता है, जनक के शरीर को छोड़ करके स्वतंत्र जीवन यापन करना स्टार्ट कर देता है। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, मुकुलन बोलते हैं। क्या सुनिएगा, मुकुलन का मतलब क्या हुआ कि मुकुलन में क्या होता है कि अगर कोई भी जीव, जिस जीव में मुकुलन की विधि पाई जाती है, उसमें उनके शरीर से एक मुकुल आना स्टार्ट होगा। जैसे यहाँ पर देखिए एक बड आना स्टार्ट हुआ, ये जो मुकुल है यह क्या करेगा, धीरे धीरे क्या करेगा, धीरे धीरे विकास करेगा। और विकास जैसे ही करेगा और ये जब तक जब परिपक्व हो जाएगा तो जनक के शरीर को छोड़ देगा और स्वतंत्र जीवन यापन करेगा। यानी कि ये कौन से हो जाएंगे, ये जनक हो जाएंगे। अगर यहाँ बात करें तो ये भी आपका जनक और ये क्या हो जाएगा, आपका संतति हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रजनन होता है। तो मुकुलन द्वारा जनरली प्रजनन किसमें पाया जाता है आपका, या तो आपका हाइड्रा सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन, ठीक है, और यीस्ट में भी होता है, ठीक है। तो ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो चलिए उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आएगा होगा। एक बार रिकॉल कर लेते हैं। विखंडन का मतलब होता है टूटना। आ, क्या होता है, अगर कोई भी जीव दो या दो से अधिक भागों में टूट करके नए संतति को उत्पन्न करता है तो उसको क्या बोलेंगे, विखंडन या द्विविखंडन बोलेंगे, ठीक है। पुनरुद्भवन या पुनर्जनन या fragmentation की बात कर लें या regeneration की बात कर लें, इसको क्या, इसमें क्या होता है कि जीव प्रत्येक खोए हुए भाग से अपना क्या करता है, नए संतति को उत्पन्न करता है। जैसे कि प्लेनेरिया, स्पाइरोगायरा, इन सभी में ये प्रजनन की विधि पाई जाती है। विखंडन अमीबा में पाया जाता है, याद रखिएगा। मुकुलन की बात कर लें तो मुकुलन आपका हाइड्रा में, यीस्ट में पाया जाता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, शरीर से मुकुल निकलता है और विकसित होकर के स्वतंत्र जीवन यापन करता है जनक के शरीर को छोड़ करके। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन जो होता है बेसिकली आपका प्लांट्स में देखने को मिलता है, पौधे में देखने को मिलता है। आपने देखा होगा, यदि आपने आलू का खेती किया होगा तो आपको पता होगा कि उसमें एक आँख होता है, ठीक है। अगर आलू मान लीजिए, अगर मैं आलू का अगर ना बने तो कोई बात नहीं, मान लीजिए अगर ये आलू है और इसमें आँख है अगर, ठीक है, ये आँख है, तो ये क्या करता है, नए पौधे के रूप में क्या होता है, बन जाता है। अगर मान लेते हैं आलू है तो इसको हम लोग ऐसे क्या करते हैं, काटते हैं और प्रत्येक टुकड़े को क्या करते हैं, ज़मीन में बो देते हैं, जो क्या करता है धीरे धीरे विकसित होता है और इससे क्या होता है, पौधे निकलते हैं और बहुत सारे आलू इसमें बनते हैं। ठीक है, तो कायिक प्रवर्धन में क्या होता है कि पौधे के कायिक भाग से नए पौधे उत्पन्न होते हैं। ठीक है, याद रहेगा, क्या को क्या याद रखना है, ऐसे याद रखना है। कायिक प्रवर्धन क्या है, तो अलैंगिक प्रजनन की वह विधि जिसमें क्या होता है, पौधे या जंतु या हाँ जंतु ही कह लें, अपने क्या कायिक भाग से नए पौधे को उत्पन्न करते हैं या जंतु को उत्पन्न करते हैं, क्या कहलाएगा, कायिक प्रवर्धन कहलाएगा। ठीक है, लेकिन ऐसे याद रखिए कायिक प्रवर्धन बेसिकली आपका प्लांट में ही होता है। ठीक है, समझ में आ गया। पौधे के कायिक भाग से या जीव के कायिक भाग से नए जीव का उत्पन्न करना या नए संतति उत्पन्न करना क्या कहलाएगा, कायिक प्रवर्धन। उत्तक संवर्धन की बात करें तो वांछित भाग से नए पौधे उत्पन्न करना या वांछित भाग से नए संतति उत्पन्न करना। वांछित भाग कहने का मतलब क्या होता है कि हम लोग कलम लगाते हैं, दाब लगाते हैं, ठीक है, तो उसमें आपने गौर किया होगा कि अगर कोई भी पौधा है, अगर उस पौधे का कोई टहनी हमें पसंद आता है और हम चाहते हैं कि ये टहनी अगर वास्तव में पौधे के रूप में होता है तो काफ़ी अच्छा लगता है ना, तो उस पौधे पर हम लोग क्या करते हैं, कलम लगाते हैं, है ना, यानी कि वांछित भाग को क्या करते हैं, उसमें पेड़ में जो भी आपका अच्छा भाग लगता है उस भाग से क्या करते हैं, पौधे को उत्पन्न करते हैं। तो उस प्रकार के प्रजनन को क्या बोलते हैं, उत्तक संवर्धन, tissue culture बोलते हैं। ठीक है, दोनों में अंतर समझिएगा। इसमें क्या होता है कि हम वांछित भाग से पौधे नहीं उत्पन्न कर सकते, इसमें कायिक भाग का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे ब्रायोफाइलम में, ब्रायोफाइलम की बात करें तो ब्रायोफाइलम एक ऐसे ऐसा पौधा है जो अपनी पत्ती से, किससे, पत्ती से पौधे उत्पन्न करने की क्षमता रखता है। ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया कि कौन सा ऐसा पौधा है जिससे पत्ती से नए पौधे उत्पन्न होते हैं या नए संतति उत्पन्न होती है, तो ब्रायोफाइलम। ठीक है, तो कायिक भाग से हो रहा है तो कायिक प्रवर्धन या संवर्धन, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। और यदि वांछित भाग, मनपसंद भाग से, यानी पौधे के उत्तक को काट करके उससे नए पौधे उत्पन्न कर रहे हैं, तब tissue culture या उत्तक संवर्धन कहलाएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं स्पोर फॉर्मेशन, बीजाणु जनन। बीजाणु जनन क्या होता है, देखिए मान लीजिए ये अमीबा है आपका, ठीक है, अमीबा में ये न्यूक्लियस होता है। होता क्या है, कभी कभार इसको सेल डिवाइड तो इसके अंदर होगा ही, तब तो नए ऑर्गेनिज्म का निर्माण होगा ना, लेकिन अमीबा के लिए जो बाहरी परिस्थिति होती है वह अनुकूल नहीं होती है, तब उस समय क्या होता है, इसका ये जो दीवार है यह मोटा हो जाता है। ठीक है, मोटा होता है, लेकिन इसके अंदर क्या होते हैं, सेल डिवीज़न होते रहता है, जितने भी सेल हैं वह रेगुलर डिवाइड होते रहता है। ठीक है, और बहुत सारे सेल इसके अंदर क्या होते हैं, डिवाइड होते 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 जितने भी सेल हैं वो बन गए, सॉरी न्यूक्लियस जो होते हैं वह डिवाइड होते होते बहुत सारे न्यूक्लियस बन जाते हैं। फिर क्या होता है, जैसे ही इस अमीबा को अनुकूल स्थिति मिलता है, तो अनुकूल स्थिति मिलते ही क्या होता है, इसका शरीर का जो पार्ट, ये जो पार्ट है ये फटता है और इससे ये जो केंद्रक है कह लें, वो क्या होगा, ये जो बीजाणु है ये क्या होगा, सभी ओर क्या हो जाएगा, फैल जाएगा। और जहाँ पर इसको अनुकूल स्थिति मिलेगी वहाँ पर फिर से ये एक नए संतति के रूप में उत्पन्न हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से बीजाणु जनन होता है। फिर से सुनिएगा मैंने क्या कहा, बीजाणु जनन में क्या होता है कि किसी भी जीव को अगर प्रतिकूल स्थिति मिलती है तो उसका जो बाहरी पार्ट होता है वो क्या होता है, उस पर उसका जो लेयर होता है वो मोटा हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका लेयर नहीं फटता है और इसके अंदर जो होता है, जो बीजाणु होता है, स्पोर होता है, वो उसका लगातार क्या होता है, विभाजन होते रहता है और इसकी संख्या लगातार बढ़ती जाती है। ठीक है, अब जैसे ही इसको अनुकूल स्थिति मिलती है तो यह क्या होता है, फटता है और इसके अंदर जितने भी बीजाणु होते हैं वह बाहर निकल करके फैल जाते हैं और एक नए संतति का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपका टोटल अलैंगिक प्रजनन कंप्लीट होता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। कुछ और पॉइंट याद रखते हैं अलैंगिक प्रजनन से रिलेटेड। देखिए क्या है, अलैंगिक प्रजनन में पूछता है कि अलैंगिक प्रजनन में किस प्रकार का विभाजन होता है, तो याद रखिएगा समसूत्री विभाजन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और एक और क्वेश्चन क्या पूछता है आपसे कि किस प्रकार के प्रजनन से उत्पन्न हुए संतति को क्लोन कहा जाता है, तो वो भी क्या हो जाएगा, अलैंगिक प्रजनन से उत्पन्न हुए संतति को क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें समसूत्री विभाजन होता है। समसूत्री मतलब समान सूत्र ही क्या होता है, नए जो संतति बनते हैं, डॉटर सेल बनते हैं, उसमें जाता है। तो समान क्या हुआ, समान सूत्री विभाजन हुआ, समान गया, समान कैरेक्टर गया, तो जैसा जनक होगा वैसा ही उसका संतति होगा। यानी जनक और संतति इसमें क्या हुआ, उनके कैरेक्टर में कोई भी डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेंगे, हूबहू जीरक्स नज़र आते हैं। इसीलिए क्या बोलते हैं कि अलैंगिक प्रजनन से जो उत्पन्न हुए संतति होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, क्लोन बोलते हैं। तो ये दो पॉइंट हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभ पा सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।